कुकू pipe a ये मरे से यह वीडियोसेशन वीडियों सब आपको दोस्तिवर अलम आज कोमारे वीडियों में मिशानने वाले हैं लॉक सिर्टि भारे में जैसी कहा आति यहां इसका पार्ट वीडियो है उसे वीडियों में में से पहले आप दोन वीडियो देख लेते हैं तो आप ऑपरेटिंग के मामले में ओके हो जाएंगे कोई दिकत नहीं है तो आप जो भी फिर भी डाउट्स कुछ रहता है किस तरह कोई प्रावलम है तो आप कमेंडर मेसेज करें मुझे सो बताने कोसिस करेंगे तो चले हम इ हुर आप बताएंगे कि आपको कितना रिडिंग के इस अब लिखा हुआ है फिर उसके बाद досक्राशन को बाद करेंगे हैं तोंकर बने रहे कि हम लोग को क्या है कैसे भरना equipment का code यह आपको साइड से मिल जागा माल लेचे 54 फिप्टी तीर जितना भी आप मिलसंग कर दें में कुंसा है carrier का है तो हम आज carrier के बारे में यह रिडिंग हम लोग बुक लिए है carrier का लिए है तो हम यहाँ carrier लिख देंगे ठीक है ना उसके बाद एरिया जो मतलजीस एरिया पढ़ता होगा वह एरिया को आप यहाँ पर लिख सकते हैं एरिया माल इसे हम देली का ले लेते हैं तो यहाँ पर हम देली डाल देंगे एरिया और यह कौन सा है तो माल यह 2021 कर दिए फिर एरिय आपको सब साइड पर मिलेगा कोड जो भी हो आप यहाँ पर मेंशन कर दें लोकेशन यह भी आप क्या कहते हैं डाल सकते हैं वह आपको साइड से मिल दाएगा सिरियल नंबर जितना रहेगा वह चीलर का से लिए सिरियल नंबर हमको लिखना है सिरियल नंबर में कुछ भी ह कुछ problem है जिस छीलर को आ रनिंग कर रहे हैं तो चीलर का यहारा कर सकते हैं तो चीलर के लिए लिए लिक देंगे लोक्सिट नमबर हमनों लिए कि इतना नंबर का लॉक्टेज है कि यह हमारा मालने से बारा घंटा का रेडिंग इसमें सो होगा था देखिए दो गंटा के बाद इसमें रेडिंग लेते हैं लाने मिलेगा कहीं 2 घंटा मिलेगा तो मुस्टली आपको 2 घंटा का रेडिंग मिलेगा चिलर का लेने के लिए वाटर कुल्ट चिलर है तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस पतलब यह इसमें इसके अंदर 20 घंटे का रेडिंग आ सकता है मतलब पूरा एक दिन का सब्सक्राइब तो लॉक्सित नमबर भी हमारा चेंज होगा लॉक्सित नमबर मालेजे यह हमारा 20 है डेट जितना रहेगा आप डेट डाल सकते हैं ठीक है मालेजे 16 11 आपको 2021 है यह हम डाल देंगे इसमें रेफिजेंट का टाइप यहां पर लिखावा 134 है और यहां पर हुआ है लिख देंगे मोडल नमबर जो भी रहेगा मोडल नमबर को मिहां पर मेंशन कर देंगे यहां पर एक हमारे पास यह देख रहे हैं यह हमारा लॉक्सित हमारे पास है अवेलेबल लेकिन इसमें क्या है पूरा भरा हुआ इसलिए आप लोग समझ में नहीं आएगा तो हम एक एक करके explain करेंगे अलेडी एक reading log book है मेरे पास दूसरा सबसे पहले हमको एक एक करके reading क्या क्या लेते हैं एवाप्रेटर का entering water temperature यह centigrade में मिल सकता है फारन हाइट में मिल सकता है तो आप दोनों में आप हम लोग temperature को दो चीज़ में लिखते हैं centigrade में फारन हाइट मे करेंगे मालेजे हमारा कितना डिगरी इन कर रहा है यह तो एक जस्ट ऑपेनीन के लिए यहां पर लिख दिया है लेकिन इससे हमको नहीं है reading हमको difference मिलेगा reading हमको उसके हिसाब से लिख रहा है तो मालेजे हमको चीज़र हम चालू कि हमको 14 degree centigrade temperature मिल रहा है तो यह हमारा चीज प्रेंडर है 7 degree to 40 degree in कर तो 7 degree out करेंगा यह हमारा हो गया अपरेटर का entering water temperature 14 degree centigrade और यह living water temperature यह इसको supply water temperature दोनों चीज़ हम लोग बोल सकते हैं तो यह हमारा 7 degree centigrade हो गया अब उसके बाद यहां पर pressure क्या करता है यहां बार में है यहां बार में लिख सकते हैं केजी में लिख सकत जो भी है तो अगर माले जो PSI में करेंगे तो माले जो 68 यह मिल रहा है तो उसके बाद out कम से कम हमको 62 यह 60 के आसपास हमको यह out करना चाहिए यह हमारा क्या चीज़ PSI में ठीक है ना यह चीज़ क्याद रखे और यह जो pressure का reading है यह हर side पर equal नहीं मिलेगा यह तो आपको equal मि ने करना पड़ता है सेटिंग से लेकिन यह अपना मसीन के हिसाब से कितना टन का आपका मसीन लगा हुआ है फिर कितना लंबा distance 5 थिकनेस क्या है उसके हिसाब से pressure को set के जाता है दूसरा हमारा suction थो रड़ान नयाखिया। सब्सक्राइए हमारा कइस सब्सक्राइब है कि सब्सक्राइब हो दोिम्हारा कि अटल देंगे फायडीर से पॉइशन होता है तो आप उतना मिलेगा नहीं 5.5, 5.6, 5.8 इस तरह से मिलेगा कोई भी एक भेलू को यहाँ पर जो मिलेगा वो रेडिंग को हम यहाँ पर लिख देंगे saturation temperature में भी सेम इसे एक दो पॉइंट कम मिलेगा 5.2, 5.3 जो भी है एक आप इसको लिख देंगे section super heat वहाँ रेडिंग में दिखाएगा वो रेडिंग में लिख देंगे evaporator approach जितना भी मतलब रहेगा वो दिखाएगा वो भी आप रेडिंग में लिख देंगे बट यह आपको डिस्प्ले में रेडिंग सो करेगा तो आप इस चीज को लिख सकते हैं यहाँ पर डायर देख करके operator का काम है जो भी रेडिंग सो करें उस चीज को यहाँ पर लिखेना है condenser living water temperature entering water temperature अगर हमारा condenser में 30 degree माल इज़े 25 degree centigrade का हम यह पानी को इन करा रहे हैं पुलिंग ठाव से पानी आ रहा है तो इसका डिल्टा टी जो है न यहाँ पर पांच डिग्री बढ़ जाएगा 30 degree centigrade हमको यह आउट पानी मिलेगा जो लिभिंग है यहाँ पर जो दिखा रहा है यह इंट्रिंग यह लिभिंग मतलब कंडेंसर के अंतर हमारा 30 degree centigrade पानी हमारा हो जाएगा दूसरा यहाँ कंडेंसर वाटर लिभिंग प्रेशर और इंट्रिंग वाटर पर से दोनों का प्रेशर है तो प्रेशर माल लिजिए अगर हमारा 45 PSI अगर इन कर रहा है तो हमारा यहाँ पर 40 PSI आउट करेगा क्यों यहाँ पर यह डेल्टा पी हमारा कम से कम 5 PSI जो है यहाँ पर डॉन हो जाएगा क्योंकि एक सिंगल पाइप से हमारा आ रहा है ना प्रेशर तो प्रेशर आने के बाद कंडेंसर में आपने देखा होगा कि डिये स्केलिंग वारा करने के टाइम बहु सारा उसके हमको 5 PSI प्रेशर ड्रॉप होना चाहिए 5 PSI हमको प्रेशर ड्रॉप मिलता है ठीक है ना इसी तरह से यहाँ डेल्टा टी हमको 5 degree centigrade मिल गया डेल्टा टी एंड इसी को आप माल लीजिए डेल्टा पी यह भी हमको 5 PSI मिल गया केजी में रहे बार में रहे आप उसको इसाब से केजी में रहेगा 0.5 मिलेगा ऐसा करके आपको मिलेगा ठीक है ना यह चीज़ आप सियूर हो गया दूसरा हमारा डिस्चार्ज रेफिज प्रेसर हमारा जीतना भी सोग करेगा सिस्टम में मुतना हम लीख देंगे माल लेजिए हमको 700 kPa प्रेशर सो कर रहा तो हम 700 kPa लिख देंगे यह यहां पर लिखा है कि इतना से ज्यादा नहीं होना चाहिए इस तरह से इसने मेंसन किया है इसका हम लोग को भेरू नहीं लिख रहा है इसके इसाथ नहीं चलना है प्रिटिशाज के रिफिजेंट टमप्रेचर जितना भी रहेगा वह हम लिख देंगे तीक है माल लिजेए आपको जो है 40 40 45 से 50 दिगरी सेंटीगरेट के आसपस में मिलेगा तमप्रेचर लग अ उसका सेश्युरेशन टमप्रेचर हमारा लगभग 30 दिगरी सेंटीगरेट के आसपस आएगा यह सब आपको डिस्प्ले इसप्लेन में सो होगा बस आपको रिडिंग को मेंसन करना है कुछ आपको difference नजराता है कुछ ज़्यादा rating मिलता है सब कुछ रधत आपको remark में यहाँ पर mention कर देना है ठीक है निचे में और बता देना हो इस चीज़ को फिर आप इसी तरह से liquid line का temperature लेना है फिर sub cooling temperature लेना है condenser का approach लेना है जितना भी approach reading कर रहा है माल लीजे हमारा approach 0.7 है या 1.0 है तो आप उसको 1.0 यहाँ पर mention कर देंगे जितना बज़े दो दो घंटाम reading लेना है दो बज़े का reading, चार बज़े का reading, छे बज़े का reading इस तरह से दो बज़े के reading आपने इतना लिखा चार बज़े का reading का 1.0 बतार 1.0 लिखेंगे जितना भी difference मिलेगा ओर reading के सामने आपको mention करते जाना है उस बीच में आपको operator का क्या काम है pump को check करना है आप already pressure लेंगे तो pressure अगर आपको drop दिखेगा आपको छुल्टा दिखेगा तो आप जा करके manually pump को check करेंगे आपको लिख देंगे वो डिस्प्ले में दिखाएगा माल लेजे हमारा kp में 200 kp दिखा रहा है एक चल्में यह हम एक reading लिख दे रहे हैं यह हमारा होता है यह डिफिजेंट आर वन थी फोर है ना इसका oil pressure यहां पर 200 kp होता है तो हमने यहां पर लिख दिया अब वहां पर माल लेजे 5 psig डाउन भी दिखा सकता है 5 psig अब भी दिखा सकता है तो हमको वो reading को यहां पर mention करना है और फिट टंप्रेचर जितना भी है उतना हम लिख देंगे वाइल सम टंप्रेचर जो है यह भी हमको वाइल का टंप्रेचर कम से कम 45 से 55 तक हमको centigrade में मिलना चाहिए तो जितना reading सो करेगा display में हम उस reading को यहां पर उतार देंगे फिर वाइल टेंक वाइल सम प्लेबल कितना है जो आप सामने डिस्प्ले में दिखते हैं उसमें आप मैन वाली चेक कर सकते हैं वह हाफ में है कि फूल में है या 1 by 3 में है तो जितना में आप लिख देंगे अगर हाप में है तो आप 1 by 2 लिख देंगे समझ गया है दूसरा compressor का motor winding temperature तो motor winding temperature भी यह सब में लिखा जाते हैं कि इतना है यह तो बहुत ज्यादा लिख दिया है एक average किसाद पर इतना रहता नहीं है कम से कम आपको जो reading मिलेगा आपको मिलेगा दूसरा हमारा compressor थ्रस्ट बारिंग टंपरेचर यह आपको निर अबाट 50 डिए सेंटिग्रेट यह इतना मिलना चाहिए 50-45-40 इस हिसाब से आपको मिलना चाहिए ठीक है दूसरा एक्सप्रेंशन गाइड वैंट पोजिशन कितना परसेंट ओपेन है तो जि किराद साल लीजे हमारा पंदरा परसेंट थेंटर है कि कर यह 50% लूड में है 30 परसेंट दीखacer जितना लूड में रहेगा डिस्पलै में दिखेगा आप उससी को यह यहाँप लिख सकते हैं चीलर से लोड कि लूड करता हैं लूड में हैो लिगते देंगे सिटी लोड में है 30% लोड लिए देंगे ये हमारा सभी यह बताया एक्समेंस इसनी ये ओपन का पुसिंटा परसेंट ओपन है वह दिखाता है ये लोड का हमारा चीलर लोड में हो गया मौटर का क्रेंट जो है अब जितना टन का लगाया वह उसी साफ से मौटर का एम्स लेगा ना यह कुछ ज्यादा यहां पर लिखा हुआ है माल लिजे अगर हमारे पास 550 माल लिजे 550 टीयर का हमारे पास अगर चीलर है अगर वो 50 परसंट लोड में चलता है तो इसका रेडिंग संधिंग कितना आता है थी हांड़ेड्ट थर्टी थी इस तरह से उसका लोड आता है यह 50 परसंट लोड में बता है यह 550 टीयर का आपके पास मसीन है हैं सेंटरी ब्हुंग तब चलता है तरहीं बश्क्रावन कि नेंबाट चारसौ पंद्रा जो है जासा पंद्रा जो है इसके इसाब से मेंटेन करके हम लोग देते हैं चिलर कितना टाइम में स्टार्ट हुआ है वह हम लिख देंगे माल लिजे 20 टाइम से स्टार्ट हुआ है तो 20 लिख देंगे 21 है तो 21 लिख देंगे 22 यह चिलर के अंदर डिस्प्ले में मिलेगा कितना टाइम आपका चिलर स्टार्ट हुआ running hours कितना है 100 hours लिख देंगे 200 चला है 200 hours लिख देंगे ठीके उसके बाद हमारे पास क्या है यहाँ पे some water level मतलग कि यह हमारा cooling tower का water level पूछ रहा है cooling tower का water level कितना percent open है 80% अगर full है 80% लिख देंगे 20% 20% लिख देंगे यतना percent हमारा water level रहेगा उतना percent लिख देंगे make up water tank जो chiller के लिए maintain किया जाता है वो कितना है full है तो full लिख देंगे next हमारा क्या है chemical dozing chilled water यह हमारा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है यह अलग से इसको लगाए वार रहता है chemical अपना chilled water के लिए तो यह हमारा okay है तो okay रिख देंगे अगर condenser का जो है वो भी okay है तो okay रिख देंगे दूसरा dry world temperature, wet world temperature ठीक है ना इस साइक्रोमेटर से हम लोग चेक करते है जितना भी होगा हम लोग लिख देंगे माल लिजे हमारा dry world temperature 28 degree centigrade है और हमारा wet world temperature 22 degree centigrade आया तो इसका humidity लगभग हमको 59% मिल लागा यह हम अलग video है एक इस पे वो आप देख सकते हैं दूसरा plant room का temperature हमको minimum 23 हमको रखना है तो हमाल लिजे हमारा temperature 25 degree centigrade है तो यह हम लोग है जो chiller का rating को हम लोग लिखते हैं इस तरह से आप reading को भरेंगे अग 2-2 घंटा में इस चीज को reading को लेना है तो आई होप कि आपको समझ में आओगा इसका part 1 वीडियो आप लोग जरूर देखें दोनों का link हम description में डाल देंगे part 1 का वीडियो में part 2 का part 2 का वीडियो में part 1 का दोनों का link description में डाला हुआ रहेगा तो आप लोग अगर इस चीज को देख लेते हैं तो आप लोग को reading के मामले में आप अच्छा जनकारी ले सकते हैं operating से लेकर के और log book reading भरने से लेकर